रिमझिम रिमझिम बारिश और उसमें गर्मा गर्म पकौड़े हो जाए तो उसका मज़ा ही अलग होता है। Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे भजिए। आज मैं बना रही हूँ प्याज और आलू के पकौड़े। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक आलू लिया है जिसे मैंने पील कर लिया है और अब इसे हम ग्रेट करेंगे। तो जो ग्रेटर का मोटा वाला साइड है उसके हम इसे ग्रेट कर रहे हैं। आप इसे ग्रेट करके ही यूज़ करें तो इससे इसकी जो पतली झिल्ली बनेगी तो आपके पकौड़े बहुत ही क्रिस्प बनेंगे। तो ये देखिए मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है। अब इसे हम वॉश कर लेंगे। तो इसके बाद मैंने इसे यहाँ पर स्ट्रेनर पे रखा है जिससे सारा एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। अब चलिए एक प्याज लेते हैं, इसे मैं पहले पील कर लूँगी। इसके बाद आपको प्याज के एकदम पतले स्लाइस काटने हैं। आप जितने पतले स्लाइस काट सके उतना अच्छा है, क्योंकि जितना ही पतला स्लाइस रहेगा आपके प्याज का, आपके प्याज के पकौड़े जो है उतने ही क्रिस्प बनेंगे। इसके बाद आप इसका लेयर अलग कर लें। इस तरह से आप इसे क्रश कर लेंगे तो इसका सारा लेयर अलग हो जाएगा। फिर एक बाउल में मैंने प्याज लिया है, आलू लिया है, हरी मिर्च ली है और हम इसमें बेसन डालेंगे। फिर हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक और इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करें और यहाँ पे आपको बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि आप इसे मिक्स करेंगे ना तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि, कि जो भी प्याज है उससे बहुत सारा पानी रिलीज़ हो रहा है। तो इसीलिए पानी यहाँ पे ऐड नहीं करें, नहीं तो बैटर आपका बहुत पतला हो जाएगा, फिर आपके पकौड़े अच्छे नहीं बनेंगे। इसके बाद देखिए मुझे लगा थोड़ा और बेसन चाहिए, इसलिए मैंने थोड़ा और बेसन इसमें डाल दिया है। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ सूजी। अगर आपके पास चावल का आटा है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे सबको अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें। मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब चलिए पकौड़े को फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, आप कोई भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पकौड़े फ्राई करने हैं मीडियम टू हाई हीट पे। आप यहाँ पे एकदम शेप पे ध्यान नहीं दें, आपको एकदम पतले पतले इसके झिल्ली जैसे बनाने हैं। जितना आप पतला डालेंगे ना आपका पकौड़ा उतना ही क्रिस्प बनेगा। और बस इसे आपको पलटते हुए फ्राई कर लेना है। ये देखिए अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। तो ये हमारे पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं। तो बारिश के मौसम का मज़ा ले गर्मा गर्म पकौड़े के साथ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला, इससे उसका टेस्ट और भी एनहांस हो जाएगा। तो आप जल्दी से ये बना के खाएँ और बारिश का मज़ा लें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक keep watching, keep subscribing my channel. Bye bye for now.